Step 1. Enemy को knock करो. Step 2. अब enemy को carry करके किसी भी squad house के अंदर चाओ. Step 3. अब किसी भी wall के पास जा के enemy को put down करो. Result. ऐसा करने से enemy wall के आर पार चला जाएगा. Water city के पानी के पास जाओ. अब enemy को बोलो, पानी में जाए. अब आप अपने graphics को smooth plus color को realistic करो. ऐसा करने से आप पानी के अंदर वाले enemy को easily देख पाएंगे. Step 1. Enemy को knock करो. Step 2. अब enemy को carry करके किसी भी squad house के अंदर चाओ. Step 3. अब किसी भी wall के पास जा के enemy को put down करो. Result. ऐसा करने से enemy wall के आर पार चला जाएगा. क्या यार? ऐसा होगा? 5 chances तो कम लग रहें. बटाईए. आपने बोला तो भाई try करते हैं. अब कि तो यहाँ पे हम squad house के पास आ गए हैं. अभी आईए इस enemy को knock करके उठा के wall के पास drop करते हैं. नहीं bro, हम wall के पास किसी को भी put down नहीं कर सकते हैं. It means this myth is busted. Step 1. किसी भी पेड़ के पास जाओ. Step 2. अब smoke को पेड़ के पास करो. Step 3. Smoke होने के बाद पेड़ के दूसरे साइट जाके पेड़ को चिपक कर खड़े हो जाओ. Result, इसे आप smoke के आर पार देख सकते हो और कोई भी आपको बाहर से नहीं देख सकता. वह भाई साब ऐसा है, एर सुनने में काफी ज़्यादा मज़दार लग रहा है, चलिए देखते हैं. तो यहाँ पे हम पीड़ के पास आ गए हैं, अब ही आई यह smoke करकर देखते हैं. Yes, bro, सच में, यहाँ पे तो हमें smoke के आर पर दिखाई दे रहा है, जिससे हम किसी भी enemy को surprise attack देके मार सकते हैं. अब ही आई यह enemy का POV देखते हैं. अरे भाई यार, यहाँ पे तो enemy के POV में तो हम दिखे नहीं रहें, इसका मतलब यह है कि ऐसा करने से कोई हमें बाहर से नहीं देख सकता है. Nice! It means this myth is confirmed. अब गाईज, आपको वीडियो पसंदा रहे हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजे, आपको ऐसी और वीडियो देखनी है, तो आपको वीडियो चैनल पर देखने को मिल जाएगे. न्यू अप्डेट के बाद ब्रिज की रेलिंक्स को चेंज कर दिया गया है, स्वाहिए अभी ब्रिज के ओपर से बगई पर जम करके देखते हैं। आप विंजो अप्की मदद से न्यू एक्सूट खरीज सकते हैं। अगर आप जोयस्टिक को मूफ करते हुए किसी वाल को क्लाइम करोगे तो ज़्यादा टाइम लगेगा। अगर आप स्प्रिंट रेंट बटन प्रेस करके वाल को जल्दी क्लाइम करोगे। अच्छा ऐसा है, आइए देखते हैं। सबसे पहले जोयस्टिक से इस वाल को क्लाइम करते हैं। अगर तो अभी आईए स्प्रिंट रेंट बटन को प्रेस करके क्लाइम करते हैं। वाव ब्रो, यहाँ पे हम स्प्रिंट रेंट बटन प्रेस करके किसी भी वाल को जल्दी से क्लाइम कर सकते हैं। अगर आप गाड़ी के बाहर रहोगे तो टीम मेट के फुट स्टेप साउंड नॉर्मल आएंगे। लेकिन अगर आप गाड़ी के अंदर रहोगे तो आपके टीम मेट के फुट स्टेप साउंड एनिमी की तरह आएंगे। अच्छा ऐसा है, चले देखते हैं। वाल बाहर तो देगे नॉमल साउंड आ रहा है अब या या ये गाड़ी में के टिन करके सुनते हैं येस यार यहाँ पर तो एनेमी के चलने जैसे साउंड आ ये ग्रेट ब्रो स्टेप वन वाटर सिटी के पानी के पास जाओ स्टेप 2 अब आनेमी को बोलो पानी में जाएं स्टेप 3 अब आप अपने ग्राफिक्स को स्मूथ प्लस कलर को रियलिस्टिक करो रिजर्ट ऐसा करने से आप पानी के अंदर वाले आनेमी को एजली देख पाएंगे अगर आपकी पास सची तो आपको वीडियो लाइक करना पड़ेगा आईए से ट्राइ करके देखते हैं तो यहां पर हम वाटर सिटी के पास आगए हैं अब हमारा अनेमी भी पानी के अंदर है अब ही आईए अपने ग्राफिक्स को चेंज करके देखते हैं अब हैसाब आपकी बात तो सॉटर का सच है यहां पर जैसी हमने ग्राफिक्स चेंज किये हमें अनेमी पानी के अंदर से भी दिखाई देने लगा ग्रे वलाइए इसी को दूसी जगा पर ट्राइ करके देखते हैं यह दिखता है या नहीं दिखता है तो यहां पर हम दूस तो मैं आपको बता दूँ वाटर सिटी में तो आनेमी को पानी के अंदर पूरा आप देख सकते हो लेकिन आप दूसरी जगा पर हो तो आपको विजिबल होगा बाकी इसी ट्रिक से आप अनेमी को सर्प्राइज दे सकते हो अब कोई भी हिलिंग आइटाम उठाओ अब उसे थ्रो करते रहाओ रिजर्ट ऐसा करने से वो कभी खत नहीं होंगे यानि कि आपके पास अलिमिटेड आ जाएंगे अच्छा ऐसा है लेट्स ट्राइए तो हम च्विएर पाक में आ गए हैं अभी आईए इन्हें थ्रो करक देखते हैं अरे यहां पर तुए खत भी नहीं हो रही यानि किसी हम यहां पर अलिमिटेड टाइम थ्रो कर सकते हैं होके तो यह करेक्शन है अगर हम प्रोन होने के बाद स्कोप को हाथ में लेंगे एंड मूव्मेंट करेंगे तो आपके रेंग ने की साउंड नहीं अच्छा ऐसा है चलिए ट्राइ करते हैं तो सबसे पहले बिना स्मोक के प्रोन होके चल के देखते हैं अब याईए स्मोक को हाथ में लेके प्रोन होके चल के दिखते हैं अरे नहीं ब्रो ऐसा करने से भी रेंगनी की साउंड आती है किसी भी वाल के पास जाके जम प्लस क्लाइम प्लस प्रोन बटन एक साथ दबाओं रिजर्ट ऐसा करने से आपका करेक्टर वाल में क्लिच हो जाएगा क्या ऐसा है सच में चलिए ठेकते हैं नहीं ब्रो या तो कोई भी क्लिच नहीं होता है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो या लाइक कर दीजिएगा ऐसी ही वीडियो को देखने के लिए विपेक्स चैनल को सब्सक्राइब करके बाल आइकन प्रेस कीजिएगा जिससे आप से कोई भी वीडियो मिसना हो मिलते हैं अगली वीडियो में तिल देन बापाई टेक केर